Hello everyone, welcome to Classes with Poonam. Today we'll do second chapter of class 6th History. The name of this chapter is From Hunting Gathering to Growing Food. इस चैप्टर में हम एक बहुत लंबे टाइम पीरियड को डिस्कस करने वाले हैं, Hunting -Gathering से फूड ग्रो करने तक के सफ़र को। हमने फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस किया था कि नर्मदा नदी, नदी के किनारे लाखों साल पहले लोग रहा करते थे और अपने आसपास के फॉरेस्ट के एरिया से वो लोग फूड को गैदर करते थे और फॉरेस्ट में रहने वाले जो एनिमल्स होते थे उनका शिकार करते थे। तो Hunting -Gathering करते करते किस तरीके से उन्होंने फूड को ग्रो करना सीखा, वही हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with Tushar train journey. Tushar यहाँ पर हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट कैरेक्टर नहीं है, like in first chapter Rashida, but अपनी ट्रेन जर्नी के दौरान उसके माइंड में जो फैक्ट आते हैं या फिर जो क्वेश्चन आता है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्वेश्चन उसके माइंड में आता है। तुषार दिल्ली टू चेन्नई अपने कज़न की वेडिंग को अटेंड करने के लिए जा रहा था। वो लोग ट्रेन से ट्रैवलिंग करते हैं और एनी हाउ तुषार मैनेज करता है कि उसको जो है विंडो सीट ही मिले। विंडो सीट के पास मिलने के बाद वो बिल्कुल उसके पास ग्लू होके यानी कि उसके पास चिपक के बैठ जाता है और जैसे ही ट्रेन मूव करती है तो वो नोटिस करता है कि जो रास्ते में आने वाले ट्रीज़ और हाउसेज हैं उन्हें वो कितना जल्दी पीछे छोड़ते जा रहे हैं। अभी वो इस चीज़ को नोटिस ही कर रहा था कि तभी उसके अंकल उसके शोल्डर पे टैप करते हैं और उसको कहते हैं कि क्या तुम्हें पता है जो हमारी फर्स्ट ट्रेन थी वो 150 ईयर्स अगो ही चली थी, उससे पहले ट्रेन्स मूव नहीं करती थी। इवन अगर हम बसेस की बात करें तो वो उसके कुछ डिकेड्स बाद आई। Decades means a time period of 10 years. Okay, तो अपने अंकल की ये बात सुन के तुषार वंडर्ड हो जाता है, सरप्राइज हो जाता है कि पहले लोग किस तरीके से मूव करते थे जब ट्रेन्स और बसेस नहीं हुआ करती थी, या फिर वो मूव ही नहीं करते थे, जिस प्लेस पे उनका बर्थ होता उन्हीं पे उनकी डेथ हो जाती थी, एक ही प्लेस पे वो रहते थे। बट ऐसा तो नहीं है, हमने अपने फर्स्ट चैप्टर में भी डिस्कस किया था कि लोग जो है one place to another place move करते थे अपनी लाइवलीहुड की सर्च में, नेचुरल डिजास्टर से अपने आप को बचाने के लिए, और इवन जो किंग होते थे वो अपनी टेरिटरीज़ को एक्सपेंड करने के लिए। ऐसे लोग जिनको एडवेंचर पसंद है, नई नई प्लेसेस को एक्सप्लोर करना पसंद है, वो नए नए प्लेसेस के फाइंड सर्च के लिए जो है one place to another place move करते थे। जो रिलीजियस टीचर्स हुआ करते थे वो लोगों को जो है अपने रिलीजन के बारे में बताने के लिए मूव करते थे। मीन्स ऐसा तो नहीं है कि लोग एक ही प्लेस पे रहा करते थे, वो मूव तो करते थे, लेकिन कैसे मूव करते थे। ओके, ये तो उन लोगों के बारे में था जो विलेजेस और सिटीज़ में सेटल हो गए थे। बट जो हंटर और गैदरर्स थे वो लोग भी in one place to another place move करते थे। क्यों मूव करते थे, कैसे मूव करते थे, क्या रीज़न था आखिर उनके पीछे मूव करने का? क्योंकि देखिए वो तो फॉरेस्ट से चीज़ों को गैदर करते थे, उन्हें तो फॉरेस्ट से ही गैदर ही करना था, तो मूव क्यों करना था? तो क्या-क्या रीज़न थे उनके पीछे मूव करने के? The earliest people, why were they on the move, इस पॉइंट में हम डिस्कस करने वाले हैं। हम जानते हैं कि मिलियंस ईयर्स अगो हमारे सब कॉन्टिनेंट में लोगों ने रहना स्टार्ट कर दिया था। सब कॉन्टिनेंट मतलब हमारे कंट्री के बारे में कहा गया है, इंडिया में लोग रहा करते थे। देन उन लोगों को हम आज क्या कहते हैं, हंटर गैदरर्स कहते हैं। क्यों कहते हैं हंटर गैदरर्स? क्योंकि वो जो है अपने आसपास के एरिया से अपने फूड को गैदर करते थे और फॉरेस्ट को, सॉरी, एनिमल्स को हंट करते थे, इसीलिए उनको जो है हंटर गैदरर्स कहा जाता था। तो ये hunter gatherers one place to another place क्यों मूव करते थे, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं। वो क्या है? पहला रीज़न ये है कि एक प्लेस पर अगर वो लंबे टाइम तक रहते थे तो उस प्लेस पर जो भी फूड अवेलेबल होता था और जो भी प्लांट्स और एनिमल्स रिसोर्सेज अवेलेबल होती थी वो सारी की सारी ख़त्म हो जाती थी। तो ख़त्म हो जाने के बाद अपने फूड की सर्च में उन्हें दूसरे प्लेस पर जाना पड़ता था। ये तो है पहला रीज़न। दूसरा रीज़न क्या है कि जो एनिमल्स होते थे वो भी तो कुछ ना कुछ खाते थे। तो ऐसे एनिमल्स जो ग्रास को खाते थे वो ग्रासलैंड की तलाश में, और ऐसे एनिमल्स जो दूसरे छोटे एनिमल्स को खाते थे वो उनकी तलाश में one place to another place move करते थे, और उनके पीछे पीछे जो हंटर्स होते थे वो भी मूव करते थे। तो सेकेंड रीज़न ये था। थर्ड रीज़न था कि जो प्लांट्स होते हैं वो पूरा ईयर तो फ्रूट्स नहीं दे सकते हैं, वो किसी सीज़न में ही एक पर्टिकुलर सीज़न में फ्रूट देते हैं। तो वो सीज़न जिसमें प्लांट्स फ्रूट नहीं देते थे तो उस सीज़न में वो उस प्लेस को छोड़कर ऐसे प्लेसेस पर चले जाते थे जहाँ पर उन्हें ऐसे प्लांट्स मिल सके जो फ्रूट बेयर करते हैं उस सीज़न में। ओके, मीन्स हम कह सकते हैं कि अपने फूड के ही सर्च में वो जाते थे। जो फोर्थ रीज़न था वो क्या था, हम सब जानते हैं हमारे सर्वाइवल के लिए हमें वाटर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, whether it is of human being, animals और प्लांट्स, सबको वाटर की बहुत ज़रूरत है। तो लोग जो है पानी की तलाश में भी एक प्लेस से अनदर प्लेस मूव करते थे। कुछ रिवर्स ऐसी होती हैं जो पेरेनियल रिवर होती हैं। पेरेनियल रिवर मीन्स ऐसी रिवर्स जो पूरा साल पानी देती हैं। तो ऐसे लोग जो पेरेनियल रिवर्स के किनारे रहते थे वो लेस मूव करते थे। बट कुछ रिवर्स ऐसी होती हैं जो सीजनल होती हैं, जो बारिश के सीजन में तो पानी देती हैं लेकिन दूसरे सीजन में जो है वो सूख जाती हैं। तो दूसरे सीजन में ये लोग जो है one place to another place move करते थे। ओके, तो ये तो थी रीज़न हंटर और गैदरर्स के मूविंग के पीछे फोर रीजंस। एक बार फिर से हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला रीज़न, एक प्लेस पर लंबे टाइम तक रहने के बाद उस प्लेस का खाना खत्म हो जाता था तो वो अपने खाने के प्लेस में मूव करते थे, सॉरी खाने के सर्च में मूव करते थे। दूसरा रीज़न, क्योंकि एनिमल्स मूव करते थे तो इसीलिए एनिमल्स के पीछे जो हंटर्स होते थे वो भी मूव करते थे। तीसरा रीज़न, हर एक फ्रूट प्लांट जो है हर सीज़न में फ्रूट नहीं दे सकता है, तो जिस सीज़न में प्लांट्स फ्रूट नहीं देते थे उस सीज़न में वो लोग मूव करते थे दूसरे प्लेसेस पर, ऐसे प्लेसेस पर जहाँ पर उनको प्लांट से फ्रूट मिल सके। फोर्थ रीज़न, वो लोग जो है वाटर की सर्च में one place to another place move किया करते थे। ओके, तो ये रीज़न थे हंटर और गैदरर्स के one place to another place move करने के। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है how do we know about these people. हम इन लोगों के बारे में आखिर कैसे जानते हैं। देखिए ये चीज़ हमने अपने फर्स्ट चैप्टर में भी डिस्कस की थी कि जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो अर्लीस्ट पीपल के कुछ सोर्सेज को जो वो खाते थे, पहनते थे, जहाँ पर वो रहते थे, उन चीज़ों को ढूंढते रहते हैं और उसकी स्टडी करते हैं और तभी हम जो है इन लोगों के बारे में जान सकते हैं। तो ऐसा ही हंटर और गैदरर्स के बारे में भी आर्कियोलॉजिस्ट ने किया। आर्कियोलॉजिस्ट ने बहुत सारी ऐसी चीज़ों को ढूंढा जो हंटर गैदरर्स बनाते थे और यूज़ करते थे, जैसे कि स्टोन, जो उनके टूल्स हुआ करते थे। वो जो टूल्स बनाते थे वो स्टोन, वुड और बोन से बनाते थे और उनमें से जो बेस्ट टूल्स हैं वो आज भी सर्वाइव कर रहे हैं, कुछ टूल्स आज भी सर्वाइव कर रहे हैं जिससे आर्कियोलॉजिस्ट को पता चला कि भाई हाँ ये लोग जो है स्टोन, वुड और बोन से बने हुए टूल्स को यूज़ करते थे। अब टूल्स किस तरह के बनाते थे? कुछ टूल्स ऐसे होते थे जो डायरेक्ट स्टोन के ही बने होते थे। कुछ टूल्स ऐसे होते थे जो वो स्टोन से बनाते थे और उनके साथ हैंडल लगा देते थे बोन या वुड का। कुछ टूल्स ऐसे होते थे जो डायरेक्ट बोन या वुड से ही बने हुए होते थे, लाइक जो एरो होता है, यानी कि एनिमल्स के शिकार के लिए उनको एरो की नीड पड़ती थी, तो वो टूल्स जो है वो बोन और वुड से ही बनाते थे। ओके, तो ये थे उनके टूल्स के टाइप। यहाँ पे जो है कुछ टूल्स की टाइप दी हुई है। ये देखिए, ये वाला जो उनका टूल है इसका यूज़ वो ग्राउंड को डिग करने के लिए करते थे, यानी कि जो प्लांट्स की रूट्स हैं, जिन प्लांट्स की हम रूट खाते हैं, उन रूट्स को बाहर निकाल कर खाने के लिए। ये वाला जो टूल है इसका यूज़ वो लोग क्या किस लिए करते थे? एनिमल्स की जो स्किन होती है ना, उसके अंदर होल करने के लिए, ताकि उसके अंदर होल करके उसको आपस में अटैच करके वो अपनी बॉडी को उनसे कवर करते थे। तो इसका यूज़ वो एनिमल्स की स्किन में होल करने के लिए करते थे। ओके, नेक्स्ट किन किन चीज़ों के लिए वो यूज़ करते थे? आप देखिए टूल्स उन्होंने बनाए हैं तो किसी ना किसी चीज़ के लिए यूज़ तो करते ही थे। पहला वो लोग क्या करते थे, मीट और बोन्स को कट करने के लिए टूल्स का यूज़ करते थे। दूसरा, ट्रीज़ की जो बाक होती थी उसको सेपरेट करने के लिए या फिर एनिमल्स की जो स्किन होती थी उसको सेपरेट करने के लिए यूज़ करते थे। चौथा, जो फ्रूट्स और रूट्स होती थी उनको चॉप करने के लिए वो लोग इसका यूज़ करते थे। तो ये उनके यूजेस थे टूल्स के। ओके, हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है choosing a place to live in. रहने के लिए अपनी जगह को चूज़ करना। अब ऐसा तो नहीं है ना कि भाई हाँ जहाँ पर उनको खाली ग्राउंड दिखा और वहाँ पर उन्होंने रहना शुरू कर दिया, नहीं, वो बहुत सारे फैक्ट्स को पहले देखते थे कि यहाँ पर फूड अवेलेबल हो पाएगा या नहीं, वाटर अवेलेबल है या नहीं, क्योंकि वो लोग टूल्स अपने स्टोन से बनाते थे तो वो ऐसे प्लेसेस को भी ढूंढते थे कि जहाँ पर उन्हें ईजिली स्टोन्स मिल सकें। इसके साथ साथ वो ऐसे एरियाज़ को भी ढूंढते थे जहाँ पर उनको एनिमल्स मिल सकें, क्योंकि वो लोग एनिमल्स को भी खाते थे। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, इन सब फैक्ट को ध्यान में रखते हुए ही वो अपने प्लेसेस को चूज़ करते थे। Look at map two below. All the places marked with the red triangle are sites from which archaeologists have found evidences of hunter and gatherers. हमें मैप टू को देखना है और जितने भी ये प्लेसेस हैं जो रेड ट्रायंगल के बने हुए हैं, यहाँ पर आर्कियोलॉजिस्ट को हंटर और गैदरर्स के एविडेंसेस मिले हैं। मीन्स ये वो प्लेसेस हैं जहाँ पर हंटर और गैदरर्स रहा करते थे। ये भीमखेड़ा, हुंसी, हुंसगी एंड कुरनूल केव्स। ओके, सिर्फ यही वो प्लेसेस नहीं हैं जहाँ पर हंटर गैदरर्स रहा करते थे, बहुत सारे ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पर हंटर गैदरर्स रहते थे, लेकिन उन प्लेसेस को यहाँ पे मार्क नहीं किया गया है। ओके, मोस्ट ऑफ द जो साइट्स हैं, जो साइट्स आर्कियोलॉजिस्ट को मिली हैं, वो कहाँ पर मिली हैं? जहाँ पर उनको वाटर रिसोर्सेज अवेलेबल होते थे, जैसे कि रिवर्स और लेक्स के किनारे पर, क्योंकि वाटर होगा तो आसपास फॉरेस्ट भी होगा, फॉरेस्ट होगा तो एनिमल्स होंगे, यानी कि वो खाने और पीने दोनों की नीड को ईजिली पूरा कर सकते थे। ओके, क्योंकि स्टोन उनके लिए इंपॉर्टेंट थे, स्टोन से वो लोग टूल्स बनाते थे, तो ऐसे प्लेसेस को भी देखते थे जहाँ पर उनको स्टोन इजीली अवेलेबल हो सके। अब यहाँ पे देखिए कुछ पेंटिंग, ये एक पेंटिंग दी हुई है, ऐसी बहुत सारी पेंटिंग जो है केव्स की वॉल्स पर आर्कियोलॉजिस्ट को मिली हैं और ये पेंटिंग हमें क्या बताती हैं, इनकी हेल्प से आर्कियोलॉजिस्ट जो है हंटर गैदरर्स की लाइफ को रीड करने में, उनके बारे में जानने में बहुत ही ज़्यादा मतलब उनको हेल्प मिली है। ओके, ये जो पेंटिंग मिली है, ऐसी ऐसी पेंटिंग मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की केव्स पे मिली हैं और बड़ी एक्यूरेसी और स्किल के साथ इन पेंटिंग्स को बनाया गया है। इस पेंटिंग के थ्रू हम क्या सीख रहे हैं, आप देख सकते हैं ये एनिमल है और ये ह्यूमन बीइंग है जो कि एनिमल को चेज कर रहा है, उसको पकड़ रहा है। मीन्स इससे आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या लर्न किया, क्या सीखा और हमें बताया कि भाई हाँ, जो अर्लीस्ट ह्यूमन बीइंग थे वो एनिमल्स को क्या करते थे, हंट करते थे, शिकार करते थे, उनको चेज भी किया करते थे। नेक्स्ट है साइट्स। साइट्स आखिर होती क्या है? देखिए हमने कितनी बार साइट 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 वर्ड का यूज़ किया है, तो आखिर साइट्स होती क्या है? साइट्स वो प्लेसेस होते हैं जहाँ पर आर्कियोलॉजिस्ट को बचा हुआ सामान मिलता है, रिमेन ऑफ द थिंग्स, चीज़ें मिलती हैं जैसे कि टूल्स हैं, पॉट्स हैं और बिल्डिंग्स हैं। ये वो प्लेसेस हैं जहाँ पर लोगों ने अपने टूल्स को बनाया, यूज़ किया और उनको पीछे भी छोड़ दिया। मीन्स उनको वो अपने साथ नहीं लेके गए अगर वो दूसरे प्लेसेस पर जा रहे हैं, क्योंकि ये टूल्स जो है स्टोन से बने हुए होते थे तो बहुत हैवी होते थे, उनको कैरी करना बहुत मुश्किल होता था। तो इसीलिए जहाँ जिस प्लेस पर रहते थे उसको वहीं पर छोड़ कर चले जाते थे। नेक्स्ट वो ऐसे ही प्लेसेस को ढूंढते थे जहाँ पर उनको स्टोन ईजिली मिल सके। ओके, तो ये जो टूल्स हैं ये कई बार अर्थ के सरफेस पे मिलते हैं, कई बार अर्थ के नीचे दबे हुए मिलते हैं, या फिर कई बार जो है पानी के नीचे भी मिलते हैं। सो, बहुत सारी ऐसी साइट्स के बारे में हम अपने आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट है finding out about the fire. अब फायर के बारे में कि अर्ली पीपल यानी कि जो हंटर गैदरर्स थे वो फायर के बारे में जानते थे या नहीं जानते थे, इसका पता आर्कियोलॉजिस्ट को कैसे चला। अब फिर से जो है आप मैप नंबर टू देखिए, वहाँ पर कुरनूल केव्स को हमें ढूंढना है। कुरनूल केव्स पर आर्कियोलॉजिस्ट को ऐश के रेस, ट्रेसेस मिले हैं, यानी कि कुछ राख वहाँ पर मिली है। तो राख अगर मिली है तो ये सजेस्ट करती है कि ये लोग जो है फायर के साथ फेमिलियर थे। अब फायर का यूज़ वो लोग क्यों करते थे? बहुत सारी चीज़ों के लिए करते थे, लाइक सोर्सेज ऑफ लाइट के लिए, अपने मीट को रोस्ट करने के लिए, और जो वाइल्ड एनिमल्स होते थे उनको डराने के लिए वो लोग जो है फायर का यूज़ किया करते थे। आज हम फायर का यूज़ क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन आपके लिए है और ये आपको जो है कमेंट सेक्शन में राइट डाउन करना है कि फायर का यूज़ हम आजकल क्यों क्यों करते हैं। नेक्स्ट हमारा ये सोर्स दिया हुआ है, आपको ये सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में आएंगे तो इनको छोड़ना नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमारा जो ये सोर्स है इसको हम रीड आउट करते हैं, that is names and dates. देखिए जो अलग-अलग टाइम पीरियड है, जैसे हम प्रेजेंट टाइम को प्रेजेंट कहते हैं, तो इनके जो नेम होते हैं वो आर्कियोलॉजिस्ट ने बड़े सोच समझ कर रखे हैं। तो आर्कियोलॉजिस्ट ने जो ये जिस भी, जिस टाइम के बारे में हम पढ़ रहे हैं, अब हंटर गैदरर्स के बारे में जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, आर्कियोलॉजिस्ट ने उनको बड़े पूरा, बड़े, बहुत बड़े बड़े नाम दिए हैं। They call the earliest period, सबसे पुराने टाइम को उन्होंने क्या कहा है, पैलियोलिथिक कहा है। सबसे पुराना जो टाइम है, यानी कि सबसे पहले जो मानव रहा करते थे उस टाइम को उन्होंने कहा है पैलियोलिथिक, जो कि टू ग्रीक वर्ड से मिलकर बना है। फर्स्ट है पैलियो एंड दूसरा है लिथिक्स। पैलियो का मीनिंग होता है ओल्ड और लिथिक्स का मीनिंग होता है स्टोन। सो जहाँ पर सबसे पुराने स्टोन टूल्स उन्हें मिली हैं उस टाइम पीरियड को उन्होंने जो है पैलियोलिथिक का नाम दिया है। और ये जो टाइम पीरियड था ये ह्यूमन हिस्ट्री का 99% था। Means human history, mostly human history जो है इसी में कवर हो जाती है। और ये हमारा जो टाइम पीरियड था वो टू मिलियन ईयर्स से ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स तक रहा। ओके, और इसको भी आर्कियोलॉजिस्ट ने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है, lower, middle and upper palaeolithic time period. और ये 99 ह्यूमन हिस्ट्री, 99% ह्यूमन हिस्ट्री को कवर करता है। सेकेंड जो टाइम पीरियड आता है वो उस टाइम का है जब एनवायरनमेंट में चेंजेस हो रहे थे। अब एनवायरनमेंट सेम तो रहता नहीं है। अभी हमें ही देखिए कि पहले जो है इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं हुआ करती थी, लेकिन डे बाय डे जो है वार्मथ बढ़ता जा रहा है। सो, ऐसे ही पहले भी एनवायरनमेंट में चेंज हुए। तो एनवायरनमेंट में जो ड्रास्टिक, जो सबसे बड़े चेंज थे उस टाइम पीरियड को आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या कहा है। और ये जो चेंज होने का जो टाइम पीरियड था वो था ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स अगो से टेन थाउजेंड ईयर्स अगो तक। इसको आर्कियोलॉजिस्ट ने मेसोलिथिक यानी कि मिडल स्टोन के नाम से पुकारा है। स्टोन टूल्स यहाँ पर जो बनाए जाते थे वो जनरली क्या होते थे, छोटे होते थे। कंपैरेटिवली जो पैलियो पैलियोलिथिक एज में बनाए जाते थे जो स्टोन टूल्स वो बड़े होते थे और मेसोलिथिक में जो बनाए जाते थे वो छोटे होते थे। ओके, मीन्स उनको जो है उन्होंने अच्छी शेप और अच्छा साइज देना स्टार्ट कर दिया था ताकि वो इजीली इसको यूज़ कर सकें। और इन टूल्स के साथ उन्हें जो है वो हैंडल भी स्टक करते थे, हैंडल्स मोस्टली टाइम पर लगाते थे। बट ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ इन्हीं टूल्स को यूज़ करते थे, जो पुराने टाइम पर जो बड़े टूल्स थे वो भी एज इट इज़ कंटिन्यू थे। इसके साथ साथ उन्होंने छोटे अच्छे टूल्स भी बनाना स्टार्ट कर दिया था। जो नेक्स्ट स्टेज है वो है टेन थाउजेंड ईयर्स अगो की, जिसको हम नियोलिथिक एज के नाम से जानते हैं। आप नियोलिथिक, आप नियोलिथिक वर्ड से क्या समझते हैं? नियोलिथिक का मीनिंग होता है new stones tools. Okay, so ये जो नेम्स यहाँ पर कुछ प्लेसेस के जो मेंशन किए गए हैं वो हम जो है आगे आने वाले चैप्टर्स में भी पढ़ेंगे। इनके बारे में ब्रीफली इनके बारे में हम अपने आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे कि क्यों जो है आर्कियोलॉजिस्ट ने इनको ऐसा नेम दिया और जो ये प्लेसेस थे इनको किस तरीके से नेम दिया। देखो जो प्लेसेस जिनके पर जो प्लेसेस के जो नेम है ना, उन नेम्स को जो जिन नेम से हम आज उन्हें जानते हैं वही नेम्स यूज़ किए जाते हैं, क्योंकि पुराने टाइम पर लोग उनको क्या कहा करते थे वो हमें नहीं पता है। ओके, सो इनके बारे में हम डीपली अपने नेक्स्ट चैप्टर्स में पढ़ने वाले हैं, लेकिन फिर भी एक बार फिर से हम जो है इनको डिस्कस करते हैं। जो सबसे पहला जो टाइम पीरियड था वो था जिसको आर्कियोलॉजिस्ट ने नेम दिया था टाइम पीरियड को, वो था पैलियोलिथिक। देन इसके बाद था मेसोलिथिक, देन इसके बाद था नियोलिथिक। पैलियोलिथिक का जो टाइम पीरियड था वो टू मिलियन ईयर्स अगो से ट्वेल्व थाउजेंड तक था, देन ट्वेल्व थाउजेंड से टेन थाउजेंड तक मेसोलिथिक था और टेन थाउजेंड ईयर्स अगो के बाद का जो टाइम पीरियड है वो नियोलिथिक टाइम पीरियड है। ओके, सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनको बड़े अच्छे से याद करना है। आज चेंजिंग एनवायरनमेंट, अभी हमने पढ़ा कि एनवायरनमेंट चेंज होना स्टार्ट हो गया था। कब चेंज होना स्टार्ट हो गया था? Twelve thousand years ago environment change होना स्टार्ट हो गया था और इसमें बहुत ही ज़्यादा मेजर क्लाइमेट में चेंज हुए थे। यानी कि जो कंडीशंस थी पहले क्या हुआ करती थी, कूल हुआ करती थी, अब वार्मथ कंडीशन होना स्टार्ट हो गई थी, मीन्स गर्मी बढ़ गई थी। अब गर्मी बढ़ने के साथ बहुत सारे ऐसे प्लेसेस थे जहाँ पर ग्रासलैंड का डेवलपमेंट हुआ। जब ग्रासलैंड का डेवलपमेंट हुआ तो ऐसे एनिमल्स की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई जो ग्रास को खाते हैं, जैसे कि deer, antelope, goat, sheep and cattle. ये ऐसे एनिमल्स हैं जो ग्रास पर सर्वाइव करते हैं। तो जैसे ही ग्रासलैंड एक्सपेंड हुए वैसे ही इन एनिमल्स की जो नंबरिंग थी वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। Those who hunted these animals now followed them. ऐसे हंटर्स जो इन एनिमल्स को हंट करते थे उन्होंने इसका जो है पीछा करना स्टार्ट कर दिया। इन एनिमल्स की फूड हैबिट्स के बारे में उन्होंने सीखा कि भाई ये लोग क्या-क्या खाते हैं, ये एनिमल्स क्या-क्या खाते हैं। देन इन्होंने जो है ऐसे सीजन्स के बारे में भी जाना जिस टाइम पर ये ब्रीड करते हैं, यानी कि मीन्स ये चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा एनिमल्स की संख्या बढ़े, तो उस टाइम पर ये इनका शिकार नहीं करते थे जिस टाइम पर एनिमल्स ब्रीड करते थे। ओके, सो ऐसी इसी तरीके से मीन्स जब उन्होंने जो है इनको देखा कि फूड क्या-क्या खाते हैं, ब्रीड किस तरह से होती हैं, क्या ये ज़्यादा वाइल्ड हैं, मारते हैं या नहीं मारते हैं, तो ये सारे चीज़ें उन्होंने नोटिस की होंगी। और नोटिस करने के बाद अर्लीस्ट पीपल ने उनको जो है रेयर करने की भी सोची होगी कि भाई चलो हम अब इन, इनको जो है अपने साथ रखना शुरू कर देते हैं, पालना शुरू कर देते हैं। ओके, और फिश भी इस टाइम पर फूड का एक मेजर पार्ट बन चुका था, क्योंकि पहले फिश नहीं थी तो फिश फूड का मेजर पार्ट नहीं था, क्योंकि पहले ऑलमोस्ट जो प्लेसेस थे वहाँ पर आइस हुआ करती थी। जब क्लाइमेट गर्म हुआ तो आइस की जगह वाटर बन गया, तो वाटर में वाटर एनिमल्स लाइक फिश जो है ग्रो करना शुरू कर गई, तो फिश को इन्होंने खाना स्टार्ट कर दिया था इस टाइम पीरियड पर twelve thousand years ago. Okay, the beginning of the farming and herding. अब हम पढ़ेंगे हमारा जो मेन पार्ट है इस चैप्टर का, beginning of the farming. Farming की बिगिनिंग किस तरीके से हुई। ये वो टाइम था जब ग्रासेस जो है ग्रो करना शुरू हो गई थी। हमने अभी पढ़ा कि ग्रास जो है यहाँ पर ग्रो कर रही थी, तो ग्रास के साथ साथ कुछ जो जो फूड हैं, जो सीरियल्स हैं, वो भी ग्रो करना स्टार्ट हुए, जैसे कि wheat, barley and rice. Naturally means इनको जो है ग्रो नहीं किया गया था, ये नेचुरली अपने आप से ही जो है अर्थ में ग्रो हो रहे थे। तो डिफरेंट सब कॉन्टिनेंट के डिफरेंट डिफरेंट एरियाज पर जो है ये food wheat, barley and rice जो है ग्रो होना शुरू हो गए थे नेचुरली। सो मैन, वीमेन और बच्चों ने प्रोबेबली इनको इकट्ठा किया होगा और ये भी साथ में सीखा होगा कि इनको हम किस तरीके से ग्रो कर सकते हैं, यानी कि कैसे ये ग्रो होते हैं और किस टाइम पर ये जो है पकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को उन्होंने नोटिस किया और इस तरीके से उन्होंने जो है फूड को ग्रो करना स्टार्ट किया। तो फूड को ग्रो करना किसने जो है ह्यूमन बीइंग को सिखाया था? That was nature. Nature ने ही उनको सिखाया, इन चीज़ों को उन्होंने ऑब्जर्व किया और धीरे धीरे सीख लिया। सो, इस तरीके से जो है उन्होंने जो है प्लांट्स को भी ग्रो करना सीखा और वो क्या बन गए, फार्मर्स बन गए। इसके साथ साथ मे भी हो सकता है कि उन्होंने जो है एनिमल्स को नोटिस कर रहे थे ना वो कि एनिमल्स क्या क्या खाते हैं, कि भाई ये अटैक हमारे ऊपर रिवर्ट में अट्रैक्ट करते हैं या नहीं करते हैं। तो एनिमल्स की सारी की सारी हैबिट्स को जानने के बाद इन्होंने जो है एनिमल्स को टेम करना स्टार्ट किया, पालना स्टार्ट किया। ओके, जो वो क्या करते थे, अपने शेल्टर जहाँ पर वो लोग रहते थे अपने घरों के आसपास जो लोग जो एनिमल्स ग्रास खाते थे वो ग्रास डाल देते थे, तो जो एनिमल्स ग्रास खाते थे वो ग्रास की तरफ अट्रैक्ट होते थे, उनके घरों के पास आते थे और उनको वो लोग पकड़ लेते थे और अपने साथ टेम करना स्टार्ट कर देते थे, मीन्स उनको पालना स्टार्ट कर देते थे। और इस तरीके से जो है एनिमल्स पालतू बन गए, मीन्स फॉरेस्ट में रहने वाले एनिमल्स क्या बन गए थे, अब घरों में रहने वाले एनिमल्स बन गए थे, उनके पालतू बन गए थे। सो, सबसे पहला जो एनिमल्स टेम किया गया था वो था the ancestor of the dog. This is very important कि सबसे पहले किस एनिमल को टेम करना, किस एनिमल को रेयर करना स्टार्ट किया गया था, that was dog. Okay, so later लोगों ने जो है धीरे धीरे अपने कैंपस के पास ही वो लोग एनिमल्स के लिए भी कैंपस बनाने लगे और धीरे धीरे उन्होंने शीप, गॉट, कैटल जैसे और पिग, जो ये जो एनिमल्स हैं वो हर्ड में रहते हैं, ग्रुप में रहते हैं, तो ये चीज़ देखना स्टार्ट किया और इनको जो है उन्होंने ग्रास देकर अपनी तरफ अट्रैक्ट किया और इनको पालना शुरू कर दिया। ओके, कई बार ये जो एनिमल्स होते थे, लाइक जैसे डॉग को उन्होंने पाला तो डॉग क्या करता था, दूसरे एनिमल्स से उनको प्रोटेक्ट भी करता था। तो धीरे धीरे उन्होंने ये भी सीखा कि कौन से एनिमल्स हमें वाइल्ड एनिमल्स से प्रोटेक्ट करेंगे, तो उन एनिमल्स को भी उन्होंने अपने पास रखना शुरू कर दिया। तो ये तो थी कहानी उनकी फार्मर और हर्डर्स बनने के पीछे कि जैसे जैसे क्लाइमेट में चेंज हुआ, क्लाइमेट में चेंज होने के बाद उन्होंने नोटिस किया कि किस तरीके से जो है खाने वाले जो अनाज हैं, जो दाने हैं वो ग्रो हो जाते हैं। उन्होंने उसके टाइम पीरियड को नोटिस किया और टाइम पीरियड को नोटिस करने के बाद ये नोटिस किया कि किस टाइम पर ये पकते हैं। सारी चीज़ें नोटिस करने के बाद प्रोबेबली उन्होंने जो है उसको ग्रो करना स्टार्ट किया। ऐसे ही एनिमल्स के बारे में उन्होंने हर एक चीज़ नोटिस की कि किस तरह से एनिमल्स जो है क्या खाते हैं, किस टाइम पर ब्रीड करते हैं, क्या वो उन्हें वापस मारते हैं या नहीं मारते हैं, कौन से ऐसे एनिमल्स हैं जो उनको दूसरे एनिमल्स से जो बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं उनसे बचा सकते हैं। तो एनिमल्स की ये सारी हैबिट जानने के बाद उन्होंने एनिमल्स को भी रेयर करना स्टार्ट कर दिया था। तो इस तरीके से वो लोग जो है हंटर गैदरर्स से क्या बन गए थे, फार्मर्स और हर्डर्स बन गए थे। सो, आज हम यहीं तक करने वाले हैं। नेक्स्ट जो इस चैप्टर का पार्ट है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आई होप आपको जो है सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हुई होंगी। अगर मेरी वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल हैं तो please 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 share my videos, like my videos, share with your friends and families to everyone and subscribe my channel. Thank you, bye bye, keep learning.